दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं एक हेल्दी ट्रेडिशनल रेसिपी को एकदम फैंसी स्टाइल में, जिसको आप सर्व कर सकते हैं मेहमानों के सामने भी। तो आज हम बना रहे हैं सत्तू की कोकी दोस्तों। तो इसके लिए हमने यहाँ पे एक कप गेहूँ का आटा ले लिया है और दो बड़े चम्मच भर के हमने चने का सत्तू ले लिया है। अब हम इस सत्तू को इस आटे में मिला लेते हैं दोस्तों। ये सत्तू बहुत हेल्दी होता है। साथ ही साथ हम एक गट्ठी प्याज, थोड़ी सी हरी मिर्च और थोड़ा सा हरा प्याज भी हम इसके अंदर ऐड कर लेते हैं। एक छोटा चम्मच अजवाइन और साथ ही साथ एक बड़ा चम्मच यहाँ पे जीरा भी इसमें ऐड कर लीजिए। थोड़ा सा यहाँ पे नमक ऐड कर लीजिए अपने स्वाद अनुसार और इसके साथ साथ थोड़ी सी लाल मिर्ची डाल देते हैं दोस्तों। बहुत ज़्यादा तीखा नहीं चाहिए होता है हमें यहाँ पर और अच्छा सा रंगत लाने के लिए हमने यहाँ पे एक चुटकी हल्दी भी डाल दी है। अब हम यहाँ पे डाल देते हैं एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर का और इसको हम जल्दी से अच्छे से मिला लेते हैं। इसको मिलाने के बाद दो चम्मच आप घी डाल दीजिए, थोड़ा सा गर्म किया हुआ, और इसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। घी हमें इतना डालना है कि बस ये आटा इस तरीके से बाइंड हो जाए। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा पानी डालेंगे क्योंकि हमें इस आटे को ना मांडना नहीं है, बिल्कुल हल्का हल्का सा पानी डालना है और इसको बस एक सार कर लेना है। दोस्तों, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें, इस पानी को मांडना नहीं है जैसे हम रेगुलर मांड लेते हैं आटे को, बस एक साथ कर लेना है, इसलिए इसमें पानी भी बहुत कम लगेगा। अब देखिए ये आटा ना इस तरीके से बन जाएगा, एक सार हो गया है यहाँ पे और ये इस तरीके से ना खुदरा खुदरा सा है, हमने यही टेक्सचर चाहिए दोस्तों। और इसके बाद एक सार करके हम इसे 10 मिनट के लिए छोड़ देते हैं। 10 मिनट के बाद दोस्तों ये देखिए आटा काफ़ी हद तक सेट हो चुका है। अब हम इसके चार टुकड़े कर लेंगे, मतलब चार एक ही इक्वल साइज़ में पोर्शन में आप इसको डिवाइड कर लीजिए। तो यहाँ पे ये देखिए काफ़ी अच्छे से डिवाइड हो जाता है और इसके बाद आपको एक सार कर देना है एक पोर्शन को और ये लीजिए हमारा एक टुकड़ा तैयार भी हो गया है। तो इस तरीके से चार लोई मैंने बना ली है दोस्तों। और इसके बाद हम यहाँ पे डाल देते हैं सीड्स मिक्स। जितने भी सीड्स होते हैं ना वो सारे मिक्स आजकल मार्केट में मिलते ही हैं, तो आप वो लगा लीजिए, चाहे तो काजू बादाम भी लगा सकते हैं। तो इसको सबसे पहले हम तवे पे दोनों तरफ सेक लेंगे क्योंकि इसको सेकना होता है सबसे पहले, ट्रेडिशनल रेसिपी है दोस्तों ये। तो बस एक तरफ सेकने के बाद हम बीज वाली साइड भी इसको सेक लेते हैं। ये देखिए बीज काफ़ी हद तक ना चिपक जाते हैं, इसमें निकलते नहीं हैं। और बस इसको हमने दोनों तरफ से हल्का हल्का सा सेक लेना है और सेकने के बाद हम इसे प्लेटफॉर्म पे निकाल लेते हैं। और इसके बाद थोड़ा सा तेल डाल लीजिए या फिर घी डाल लीजिए और इसके बाद इसको इस तरीके से बेल लीजिए। तो यहाँ ना ज़्यादा मोटा हो ना ज़्यादा पतला हो और इसको सीधा सीधा उठा के तवे पे डाल दीजिए सेकने के लिए। लो फ्लेम पे हम इसे देर तक पकाएंगे और फिर आजू बाजू यहाँ पे घी लगा लेंगे। तो बस यहाँ पे थोड़ा सा घी लगा लगा के आपको इसे सेक लेना है। और, और ये लीजिए हमारी Sindhi koki तैयार हो गई एकदम फैंसी स्टाइल में। इसको आप एक, एक हफ्ते से दस दिन के बीच में रख भी सकते हैं, स्टोर कर लीजिए और इसको सर्व कर लीजिए। चलिए मैं चलती हूँ, ओके बाय।